ठीक, अब नेक्स्ट बात आता है mock. देखो mock बहुत ज़रूरी है, इस बात को समझो। अगर mock नहीं तो कुछ नहीं, मैं ऐसा बोलूँगा, ठीक है। मेरे मेंस का स्कोर बढ़ने का रीज़न यही है कि मैंने अनलिमिटेड mock दिए हैं। प्री के पहले कम से कम मैंने हज़ार ग्यारह सौ mock दे दिया था, ठीक है। अपने प्री एग्जाम के पहले एक सालों के अंदर मैंने पूरे एक सालों में हज़ार ग्यारह सौ mock मैंने कंप्लीट किया था। कोई ऐसा टेस्ट, कोई ऐसा आपको वेबसाइट नहीं था, कोई ऐसा चैनल नहीं था जहाँ से मैंने mock नहीं कंप्लीट किया हो। रीज़न क्या होता है ना कि आपका स्पीड बन जाता है। एक वक्त पे आपका स्पीड ऐसा हो जाएगा कि आपका पेपर पचपन मिनट में खत्म हो रहा है, आपका पेपर पचास मिनट में खत्म हो रहा है। ये थर्टी डेज में वही बच्चा सबसे आगे बढ़ेगा भीड़ में जो सबसे ज्यादा mock देगा और उसको बहुत अच्छे तरीके से एनालाइज करेगा। लेकिन mock कहाँ से देना है, कैसे देना है, इन सभी बातों पे जानेंगे। तो देखो यार, mock आप किसी भी कंपनी का दे लो, मैं किसी कंपनी को पर्टिकुलरली यहाँ सजेस्ट करने नहीं जा रहा हूँ, कोई भी कंपनी है आप उनका दो, लेकिन उस mock में सबसे पहले खत्म करना है तो प्रीवियस ईयर 2018 2019। 2018 का जो प्री का सवाल था ना, वो 2018 के मेंस में आया था, ठीक है। 2019 के जो मेंस में सवाल आए हुए हैं वो 2019 के प्री के थे, ठीक है। जो CHSL का सवाल है वो सीजीएल में रिपीट हुआ है। पूरा का पूरा प्रीवियस ईयर का 10,000 क्वेश्चंस मैं पूरा गो थ्रू हुआ हूँ, एक एक क्वेश्चंस मुझे याद है, किस पन्ने पर है, किस किताब में है, कब आए हुए हैं, किस शिफ्ट में है। इस बेसिस पर मैं आपको ये बात कह रहा हूँ क्योंकि जब मैं कंटेंट बना रहा हूँ मैथ्स का तो मुझे पता है जो सवाल CHSL में आया हूबहू वहीं उठाकर आपको सीजीएल में डाल दिया गया है डेटा के साथ। तो जो स्टूडेंट प्रीवियस ईयर को खत्म नहीं करेगा ना तो वो बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो अभी भी कंपनीज है जो सेल्फ mock वो बनाकर दे रही है वो आउटडेटेड पैटर्न है, पुराना पैटर्न है। अगर आपको नए पैटर्न पर mock देना है तो बस प्रीवियस ईयर को दीजिए, दो बार तीन बार पूरा कंप्लीट कर लीजिए, इससे ज्यादा और कुछ नहीं करना, ठीक है। साथ में mock लगाने का सही तरीका क्या होना चाहिए, देखो ये बहुत डिटरमाइन होता है, बहुत ज्यादा इफेक्ट डालता है ये बात कि आपका mock का सही तरीका क्या है। कोई बच्चा होता है इंग्लिश पहले कर लेता है, कोई बच्चा होता है रीजनिंग पहले कर लेता है, सब कुछ, ठीक है। तो ये सारी बातें जानेंगे mock के बारे में, क्योंकि पेपर में वो साठ मिनट जब आप पेपर में बैठोगे ना तो वो साठ मिनट आपका फ्यूचर डिसाइड करने वाला है आगे का, पीछे की एक साल की तैयारी नहीं डिसाइड करेगी my dear, इस बात को समझिए। वो साठ मिनट कितने खूबसूरत थे, कितने अच्छे से आपने यूटिलाइज किया, वो आपका नंबर दिलाएगा, वो आपका सिलेक्शन दिलाएगा। उसके लिए अभी से रणनीति बनाती है आपको, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है, फिक्स ऑर्डर ऑफ अटेम्प्ट, ठीक है। ऑर्डर ऑफ अटेम्प्ट फिक्स रखो, ये नहीं कि आज mock दिया तो पहले इंग्लिश कर लिया, कल mock दिया पहले रीजनिंग कर लिया, नहीं, ठीक है। कोशिश करो कि जिस तीन टाइम पर SSC पेपर लेती है, सुबह दोपहर में शाम में, उन तीन टाइम पर mock को डिवाइड कर दो, ठीक है, ताकि अभी से आदत बन जाएगी। और उसी तीन टाइम पर आप अपना अटेम्प्ट का रखो कि कैलकुलेशन वाला पोर्शन एक साथ और रीडिंग वाला पोर्शन एक साथ। जैसे इंग्लिश और जीके, इनमें पेन नहीं उठाना होता है, पेन नहीं उठाना मतलब पढ़ के सवाल देने हैं, तो आप कोशिश करो कि शुरू में जाते ही पहले इंग्लिश को खत्म करें, फिर जीके को खत्म करें, ठीक है। और फिर उसके बाद रीजनिंग और मैथ, इन दोनों में पेन उठाने की आवश्यकता है, कैलकुलेशन की आवश्यकता है। तो क्या करना है कि फिर उसके बाद रीजनिंग और फिर उसके बाद मैथ्स, ठीक है, क्योंकि माइंड को भी हम स्विच ज्यादा नहीं कर सकते कि हम अचानक कैलकुलेशन कर सॉरी, हम अचानक कैलकुलेशन कर रहे हैं और वापस से हम किस पे बढ़ गए, ठीक है, कॉम्प्रिहेंशन पे बढ़ गए, तो इससे स्विचिंग से बहुत दिक्कत होगा। साथ में जब mock दो ना तो पहली बार में एक से लेकर सौ तक सवाल तक पहुँचने की कोशिश करो। ये मत गलती करो वहाँ पर कि नहीं भाई जो सवाल नहीं बन रहा उसको दिल पे लेना है और वहाँ पर लगे रहना, ये आपका सबसे बड़ा नुकसान होगा। पहली बार में एक से सौ तक पहुँचने की पूरी कोशिश करिए, जो नहीं बन रहा, जो समय ज्यादा ले रहा है बाद में देख लेंगे। हो सकता है आगे आने वाले सवाल आसान हो। आप एग्जामिनेशन सेंटर से बाहर निकला, आपका दोस्त बोले भाई आज का पेपर बहुत आसान आया था, आप बोलो पागल है क्या यार, मेरे में तो टफ क्वेश्चंस थे। उसने कहा भाई शुरू के सारे सवाल आसान थे, शुरू में दो चार सवाल टफ थे और बाद के सवाल आसान थे। आपने अटेम्प्ट क्या किया, आपने बस शुरू शुरू का अटेम्प्ट कर दिया, बाद का छोड़ दिया, ये नुकसान हो जाएगा। शुरू के एक सवाल में दो मिनट लग सकता है, लेकिन लास्ट के सवालों में ऐसा हो सकता है कि एक एक मिनट में आप दो दो सवाल बनाकर चले आओ। तो आपको एक से लेकर सौ तक तो पहुँचना ही पहुँचना, इस बात को ध्यान रखो। जो नहीं पहुँचा वो महामूर्ख इंसान है, इस बात को क्लियर रखना आप, ठीक है। सेकंड बात कि सभी क्वेश्चन को आपको केयरफुली पढ़ना है। बहुत बार क्या होता है कि आते आते दो नंबर दे देते हैं, ढाई नंबर, समझे, सवाल सही था, तरीका सही था, लेकिन सवाल को ढंग से नहीं पढ़ा हमने, उसके चलते हमने दो नंबर लाने थे, ढाई नंबर गवा दिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ऑप्शंस पे भी निगाहें रखनी है। मैथ में बहुत ऐसा क्वेश्चन होता है जो सिंपल लास्ट स्टेप पर मल्टीप्लिकेशन नहीं करना होता, बस यूनिट डिजिट देखकर टिक कर देना होता है, ठीक है। रीजनिंग के भी बहुत ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, फिगर के हो गए, ठीक है, आपको सिंपल निगाहें रखनी है। काउंटिंग फिगर किससे बनाते हो, ऑप्शन से ही तो बनाते हो। अगर ये सोचना शुरू कर दिया इस पैटर्न का ये बनेगा ये बनेगा, नहीं, काउंटिंग फिगर में बस ऑप्शन को गलत करना होता है और बाकी उत्तर सही होता है आपका। तो ये सभी तरीके mock में क्या करना है, अभी से ही आदत डालना है। जिस तरीके से mock में इन सभी चीजों को इंप्लीमेंट करोगे उसी तरीके से वो आपको पेपर में मदद करने वाला है, ठीक है। तीसरा भैया पैनिक मत करना अगर mock में कम स्कोर आया अभी तो, भाई पेपर के इतने दिन बचे हुए हैं मेरे स्कोर ही नहीं आ रहे, ये महामूर्खता का काम है, ये सिर्फ mock है। बहुत ऐसे स्टूडेंट्स हैं, बहुत ऐसे टॉपर हैं जिनके mock में उनके कम नंबर रहे हों, लेकिन पेपर में उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, ठीक है। तो mock स्कोर को उतना सीरियसली लेके नहीं चलना है, ये कंपनीज के mock है, उनके क्वेश्चंस हैं। हाँ, प्रीवियस ईयर में अगर नंबर कम आते हैं तो थोड़ी चिंता की बात है, तो इस बात का ध्यान रखें। सेकंड, आपको सभी बुक मार्क क्वेश्चंस करने हैं। जितने आपके सवाल गलत होते हैं ना, उनको क्या करिए, बुक मार्क कर दीजिए। बुक मार्क करने का मतलब क्या हो गया कि आपको वहाँ पर टिक करके रख देना है, ठीक है, ठीक है, कि ये सवाल को मैं बाद में देख लूँगा और बाद में उनको मैं रिवाइज करूँगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत बच्चे क्या होते हैं, कॉपी नोट करना शुरू कर देंगे। तीस दिनों में भाई आपके पास समय नहीं है कि आप नोट करो बैठकर सवाल को, ये मेरा गलत है इसको नोट करेंगे, ये सही है, ठीक है, ओके, ऐसा नहीं करना, ठीक है। बस वहां बुक मार्क करके छोड़ दीजिए, बाद में आप देख लीजिएगा, ठीक है। और हर सवाल को एनालाइज करिए, जो सवाल गलत है उसको भी एनालाइज करो, जो सही है उसको भी एनालाइज करो। हो सकता है कि आप एक ऐसा अप्रोच डेवलप करो उस सवाल में खुद एनालिसिस के बाद कि अगली बार वो सवाल जब आए तो आप दस सेकंड में बना दो। तो ये बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए, ठीक है। जो सही हुआ उसको भी देखो और जो गलत हुआ उसको भी देखो, ठीक है। पांच के जगह चार mock लगाओ चलेगा, लेकिन एनालिसिस करके लगाओ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इन सभी बातों पर आपको फोकस करना है, इसने काफी मदद किया हुआ है, ठीक है। और जो बच्चे पूछते हैं कि सर mock कहां से दे दो, डेली अगर mock देना है तो टेक्स्ट बुक का दे सकते हो, और वीकली में एक mock test है एसएससी ट्यूब का।
SSC tube का mock test आपको जरूर देना है। हर संडे टू संडे फ्री होता है, ऑल इंडिया होता है, तो इससे फायदा आपको ये मिलेगा, पूरे इंडिया के 10,000 से 15,000 बच्चे बैठते हैं mock test देने, उसमें आपको ऑल इंडिया रैंक अपना पता चलेगा। तो इस बात को ध्यान रखो, SSC tube का mock test दो ताकि अपना रैंक का पता लगा पाओ। हर टॉपर ये बात बताता है, ठीक है, हम लोग भी दिया करते थे और बहुत जरूरी होता था, ठीक है, क्योंकि एक ऐसा कोई फिक्स mock तो हो जिसमें आप अपना रैंक देख सको, आपका दोस्त अपना रैंक देख सके, और जहां पर आप ये पता कर सको कि पूरी इंडिया में मेरी अभी राइट ना औकात क्या है, जरूरी है, ठीक है। तो यहां पर SSC tube का जो वीकली mock test है उनको दो। लास्ट में मैं कंक्लूड करना चाहूंगा आपको यही बात कि देखो <clears throat> बातें बहुत सारी हो गई, ठीक है, तीस दिन है, ये फॉलो करेंगे, ये फॉलो करेंगे, लेकिन उसके लिए मोटिवेशन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर खुद के अंदर से आग नहीं होगी ना तो ये तीस दिनों को बर्बाद कर दोगे। खुद के अंदर का आग बहुत ज़रूरी है, तो इस आग को कैसे जगाए रखना, हमेशा इस बात को ध्यान रखना, ठीक है, हमेशा इस बात को ध्यान रखना बहुत अच्छे से कि अगर आप समय को बर्बाद कर देते हैं तो समय आपको धीरे धीरे एक वक्त आएगा कि बर्बाद कर देगा। इन तीस दिनों की महत्व अगर कदर आपने नहीं समझी तो आपकी कदर ये समय नहीं समझने वाला है, ठीक है। तो बहुत ज़रूरी है आपको इस तीस दिनों को अच्छे से यूटिलाइज करना। ये तीस दिन नहीं है, ये पिछले के तीन साल हैं जिससे आप लगे पड़े हो, बस उसका जो निचोड़ है वो आपको इन तीस दिनों में लेकर आना है और तीस दिनों पर अच्छे तरीके से मेहनत करके अपने रिजल्ट को लेना है।